हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है chord ten centimetre long is drawn in a circle whose radius is five root two centimetre, find the areas of both the segment. ठीक है, एक सर्कल दिया हुआ है, सर्कल में एक कॉर्ड है, ये भी टेन सेंटीमीटर लेंथ इसका दिया हुआ है और रेडियस भी दिया हुआ है फाइव रूट टू सेंटीमीटर। ठीक है, ए बी हो गया टेन सेंटीमीटर और कॉर्ड का लेंथ दिया हुआ है और रेडियस का लेंथ दिया हुआ है। हमें फाइंड क्या करना, find the areas of both the segment. ठीक है, मतलब एक माइनर सेगमेंट बन रहा है और एक मेजर सेगमेंट, दोनों सेगमेंट का एरिया हमें कैलकुलेट करना है। ठीक है, अब सेगमेंट के एरिया को कैलकुलेट करने के लिए ये सेंटर पे एंगल हमें पता होना चाहिए था कि जो एंगल बन रहा है ये एंगल कितना है, लेकिन यहाँ पे इस क्वेश्चन में ये एंगल दिया हुआ नहीं है। ठीक है, तो एक तो तरीका क्या है कि ट्रिगो यूज़ करके इस एंगल को कैलकुलेट कर लें, और बाय सिंपली सिंपल ऑब्जर्वेशन अगर हम यहाँ पे ध्यान दें तो ये दो side five root two five root two का अगर हम होल स्क्वायर करके ऐड करें और टेन स्क्वायर का, तो ये दोनों इक्वल आ जाएगा। ठीक है, by observation five root two का whole square plus five root two का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये हो गया फाइव रूट टू का होल स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और रूट टू का स्क्वायर बन जाएगा टू, तो ट्वेंटी फाइव इंटू टू ये हो गया फिफ्टी प्लस फिफ्टी ये हो गया हंड्रेड, और इधर टेन का स्क्वायर करेंगे हम तो ये भी आ जाएगा हंड्रेड। यानी दो साइड के स्क्वायर का sum is equal to third side के थर्ड साइड का स्क्वायर। तो clearly O A square plus O B square equal to A B square. ठीक है, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, therefore angle A O B equal to क्या हो जाएगा, एंगल ए ओ बी, ये जो एंगल है ये नाइन्टी डिग्री हो गया by converse of Pythagoras theorem, by converse of Pythagoras theorem. ठीक है, तो अब ये सेंटर पे हम एंगल पता चल गया कि ये जो एंगल बन रहा है एंगल ए ओ बी ये बन रहा है नाइन्टी डिग्री का एंगल। तो हम कैलकुलेट कर लेंगे area of minor segment, area of minor segment. तो एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट कैसे कैलकुलेट होगा, इस पूरे सेक्टर के एरिया में से इस ट्रायंगल के एरिया को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Area of minor segment equal to theta by three sixty pi r square minus one by two r square sine theta. ठीक है, तो थीटा आ गया ninety by three sixty into pi का वैल्यू दिया हुआ है, अच्छा पाई का कुछ नहीं दिया हुआ है तो इसके बदले हम लिख लेंगे twenty two by seven, radius हो गया five root two into five root two minus one by two R square into five root two into five root two into sine ninety degree, ठीक है। नाइन्टी से ही कट गया फोर बार में और टू से कट गया टू बार में, टू से इलेवन बार में, तो इलेवन और सेवन टू जाइए बन गया fourteen into five root two into five, five into five हो गया ट्वेंटी फाइव और ये root two into root two ये बन जाएगा टू, माइनस यहाँ पे भी one by two, five into five twenty five और root two into root two ये बन गया टू और साइन नाइन्टी का वैल्यू होता है वन। यहाँ पे टू टू कैंसिल हो गया और यहाँ पे टू से ही कट जाएगा सेवन बार में, तो इलेवन इंटू ट्वेंटी फाइव ये बन जाएगा two five plus two seven, two seventy five by seven minus यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव। तो दो तरीका है हमारे पास, या तो पहले इसको डिवाइड कर ले या एल सी एम ले लेते हैं। तो two seventy five minus twenty five into seven ये हो गया one seventy five by seven, two seventy five minus one seventy five ये आ गया हंड्रेड बाई सेवन, सेवन से फोर्टीन बार में चला गया नाइन्टी एट, रिमाइंडर बचा टू, तो पॉइंट टू एट, ठीक है। तो ये आ गया fourteen point two eight centimetre square area of minor segment, ठीक है। अब मेजर सेगमेंट का भी एरिया कैलकुलेट करना है तो पहले सर्कल के एरिया को कैलकुलेट करना होगा। Area of circle ये होता है pi r square twenty two by seven और रेडियस का स्क्वायर, हम्म रेडियस दिया हुआ है फाइव रूट टू, तो हो जाएगा twenty two by seven, five into five twenty five और root two into root two ये बन गया टू, ट्वेंटी फाइव टू जा ये हो जाएगा twenty five into two fifty into twenty two by seven. तो फिफ्टी जो ट्वेंटी टू है उसमें से एक टू अलग कर देंगे, टू इंटू इलेवन लिख सकते हैं इसको हम लोग, तो फिफ्टी टू जा hundred into eleven by seven, तो ये हो गया इलेवन हंड्रेड बाई सेवन। ये आ गया Area of Circle calculate कर रहे हैं हम, ठीक है। तो सेवन से डिवाइड कर देंगे इसको, तो सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर बच गया फोर जीरो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव बच गया फिर से फिफ्टी सेवन जा फोर्टी नाइन, रिमाइंडर बचा वन पॉइंट वन फोर, तो ये आ गया one five seven point one four centimetre square. ये आ गया Area of Circle. तो एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट चाहिए हमें, यहाँ लिखते हैं इसको एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट। तो पूरे सर्कल के एरिया में से सर्कल का एरिया है one fifty seven point one four, Minus area of minor segment, area of minor segment ये आया था फोर्टीन पॉइंट टू एट, तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे जो भी आएगा, ठीक है। One fifty seven point one four में से फोर्टीन पॉइंट टू एट को सब्ट्रैक्ट करना है, चौदह में से आठ गया छः, ये हो गया ज़ीरो, टेन में से टू गया एट, सिक्स में से फोर गया टू, ये आ गया one four two point eight six centimetre square, ठीक है। तो ये हो गया एरिया ऑफ सर्कल, या मिल गया एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, और ये आ गया एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट, ठीक है। तो हमारा ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।